हाईगे स arada सबस्वागे थे to Mechanical Channel पर Selfie Camera हमारे Life का काभी important पर्ट बन गया है जब हमें अपनी Selfie लेनी हो या फिर हमें अपने फ्रेंड्स के साथ पिक लेनी हो या फिर अगर हमें front camera को on करके video chatting करनी हो या फिर अगर हमें एक short video बनाना हो जिसको हम Facebook, Insta या YouTube पे अपलोड करें इन सब चीजों के लिए हमें चाहिए Best Selfie Camera वाला फोन तो आज अस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Best Selfie Camera फोन्स हर बजट में इसके साथ एक और बात मैंने आप लोगों के लिए बाकी और भी लिस्ट बनाई हुई है Best Phone, 10,000 की रेंज में, 15,000 की रेंज में, 20,000 की रेंज में और Premium Segment में वो सारे वीडियो के लिंक आपको नीचर दिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे अब चलिए फटा-फट से अपने लिस्ट को हम शुरू करें इस लिस्ट में मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले Premium Segment उसके बाद धीरे-धीरे हर एक Segment में बताऊंगी 10,000 की Segment तक तो चलिए Premium Segment से शुरू करते हैं अज सबसे पहले Premium Segment में जो Best Selfie Camera Device है उसके अंदर हमें मिलता है Dual Camera Setup और Device है हमारा Samsung का S10 Plus इसका Selfie Camera तो हमारा Best है लेकिन ये Overall Device भी हमारा All-Rounder है इसके अंदर में मिलता है 10 Plus 8 Megapixel का Dual Camera Setup जिसमें से 10 वाला Main है और 8 वाला हमारा Wide Angle है Selfie Camera में Wide Angle जो हमें मिल रहा है इसकी मदद से आप अपनी Group Photographs, Creative Photographs बहुत ही बढ़िया तरीके से ले सकते उसकी Pics अगर आप देखें तो आप देख सकते हैं कि Detailing हमें बहुत ही बढ़िया मिलती है एकदम Crisp Clear Pics आ रही है हमारी और उसके साथ जो हमारा Portrait Mode है उसके अंदर आप देख सकते हैं कि हमारा Edge Detection काफी अच्छा है और Background Blurring जो है उसको आप Customize कर सकते हैं मतलब पिक लेने के बाद भी कस्टमाइज कर सकते हैं आपको 3-4 options मिरती है आपको जो भी चूज करने हो उसको चूज कर सकते हैं डिफरेंट काइंड के Blurring Effects से आपके Pics जो है वो और Creative और और Lively हो जाती है Colors एकदम National आ रहे हैं अगर थोड़ी low light में भी अगर आप इस device से पिक लेंगे तो आपकी Pics में noise कम आएगी और बढ़िया brighter Pics आ रही है हमारी साथ ही इसके Selfie Camera में आप 4K video recording भी कर सकते हैं ये एक और बढ़िया plus point भजाता है हमारे इस camera का इसका back camera भी हमारा काफी बढ़िया है इसके back में मिलता है triple camera setup 12 plus 12 plus 16 megapixel का उसके Pics भी आप देख सकते हैं बढ़िया Pics आती हैं आलमोस्ट ये हमारी best Pics है तो camera wise तो ये device हमारा बहुत ही बढ़िया है उसके साथ आपको मिलता है Samsung Exynos 9A20 का प्रोसेसर उसके साथ 8GB RAM, 128GB, Intel and Memory तो बढ़िया performance मिलती है आपको इस device के लिए साथ में 4100mAh की बाटरी मिलती है fast charger भी मिलता है बॉक्स के साथ ही साथ में 6.4 इंच का डिस्पले है 2K डिस्पले, Dynamic AMOLED मज़ेदा लगता इसका डिस्पले यूस करने में डिटेल में पीचिस को जाने के लिए आप इसके unboxing देख सकते है इसके price की में बात करूँ तो यह हमारा 74,000 रुपीज का device था जो कि कि आपको अभी 6,000 एक्षेंच के बाद 68,000 रुपीज में मिल जाएगा 68,000 रुपीज में यह हमारे premium segment का best selfie camera device है इसका खरीदने का link मीचे description मैंने दिया हुआ है अब next segment आती हमारी 30 से 50,000 रुपी की range में इस range में कोई भी phone best selfie camera वाला मुझे नहीं लगता मतला अभी हमारा जो OnePlus 7 Pro आया है इसका selfie camera भी इतना बढ़िया नहीं है और इसके इलावा हमारे पास आता है Honor का View 20 वो मैं आपको recommend नहीं करूँगी क्योंकि अभी जो उनका थोड़ा पंगा चल रहा है वो पूरा sort out हो जाए उसके बाद देखेंगे तो अभी 30 से 50,000 रुपी की range में हमारे पस कोई भी best selfie camera वाला phone नहीं है अब इसके बाद आती हमारी 20 से 30,000 रुपी range इस range में आता है हमारे पस एक काफी stylish looking device जिसमें आपको best selfie camera मिलता है pop-up style में डिवाइस हमारा Vivo का V15 Pro सबसे पहले तो जो pop-up style होता है वो बहुत ही stylish लगता है यूज करने में तो ये तो एक इसका plus point है ही बहुत ही प्यारी detailing आ रही है portrait effects मिलते हैं आपको portrait studio lightning effect मिलते हैं आपको आप देख सकते हैं और background blurring और edge injection भी device को बहुत ही प्यारा है colors आप देख सकते हैं कितने vibrant नजर आ रहे है हमारी pics के bright colorful pics नजर आ रहे हैं आपको face shaping, body shaping मिल रही है तो आपको pic को जड़ा भी edit करने के जूर्ट नहीं है pic को सीधा upload करो गया हर एक mode में जबर्दस pics लग रही है back camera की बात करें तो triple camera setup है 48 plus 8 plus 5 megapixel का samples आप देख सकते हो अच्छी detailing के साथ, अच्छी focusing के साथ आपकी pics आती है इसके अंदर साथ में आपको 6.39 inch का super emulet display, ultra full view design में पूरा all display जिसको आप मज़े से enjoy कर सकते है bright colorful display है साथ में in-display fingerprint scanner भी है जो कि हमारे device को फटा-फट से unlock कर देता है साथ में आपको snapdragon 675 का processor मिलता है 6GB में 128GB intel memory मिलती है 7300mAh की battery मिलती है, fast charger भी box पे मिलता है performance को देखने के लिए आप इसका gaming review देख सकते है यह जो हमारा device इसके है, अगर price की बात करो तो price पीस का cut हो गया है पहले यह हमारा 28,990 रुपे का था अब यह हमारा 26,990 रुपे का हो गया है जिसमें आपको 32MP selfie camera मिलता है मतला उतना बढ़ी है नहीं है जितना Vivo का बढ़ी है लेकिन काफी अच्छा है साथ में overall देखा जाए तो वो device हमारा काफी कमाल का है device है हमारा Samsung का A70 Vivo वाले से अगर हम इसके selfie camera को compare करें तो इसके अदर हमें इतने सारे modes, इतनी सारे customization नहीं मिलती लेकिन pics आप देख सकते हैं कि इसके अंदर हमारे natural colors आ रहे है pics के अंदर हमें बढ़ीया detailing मिल रही है selfie camera की natural colors आ रहे है edge detection भी हमारा बढ़ीया है और जैसे हमें S10 Plus के अंदर मिलता है कि आप background को pick लेने के बाद भी change कर सकते है वैसी इसके अंदर भी background effect को change कर सकते है pick लेने के बाद तो ये देखा जाये तो हमारा इस budget में बढ़ीया selfie camera वाला device बन जाता है Samsung के भरोसे के साथ साथ में इस device के अंदर हमें 6.7H का Super AMOLED डिस्पले मिलता है कमाल का bright colorful display उसके साथ in-display fingerprint scanner मिलता है साथ में Slam Dragon 675 का processor मिलता है 45,000 mAh की बड़ी battery मिलती है उसके साथ 25W का Samsung का पहला 25W का fast charger मिलता है तो device फट फट से charge भी हो जाएगा battery backup भी अच्छा है डिवाइस का और उसके साथ back camera की बात कल लेते है तो 32,8,5 MP का triple camera आपको back मिलता है इस camera भी इस device का बढ़ी है आप देख सते हैं, samples आपके सामने है so overall ये भी हमारे एक बढ़ी option बन जाता है ये device हमारा 28,990 रुपे का था इसके उपर आपको 2000 रुपे का card discord मिल जाएगा और उसके बाद ये आपको 26,990 रुपे का पढ़ सकता है अगर आप Samsung का phone लेना चाते हैं तो ये आपके लिए बढ़ी option रहेगा best selfie camera device में इसका खरीदने का link नीचे description में मैंने दिया हुआ है इसके बाद आता है हमारे पास 15-20,000 रुपे की range में एक बढ़िया selfie camera वाला device जिसका की action में price पहले जादा था और अब कम हो गया है device है हमारा stylish Vivo का V15 पहले मैं आपको बताती है उसके selfie camera के बारे में pop-up style में जो हमारा 32 megapixel का selfie camera है और उसके बाद में आपको पताती है उसके offer जो आपको Vivo के V15 Pro में बड़िया-बड़िया features मिल रहे है वो सारे आपको इसके अंदर मिल रहे है आप देख सकते है पिक्स की तरफ एकदम punchy colors आ रहे है जिससे की पिक हमारी काफी lively सी हो रही है सबसे अची बात ही होती है कि editing भी करने की जूरत नहीं है मतलब आप थोड़ी low light में हो आप या फिर आपको पिक के अंदर थोड़ा सा effect डालना है कुछ भी करना है वो सारा आप इसके अंदर खुदी customize करके अराम से पिक ले सकते है अब इसके बार इसके पहले offer पर नजर डाल लेते हैं यह पहले हमारा 22,000 पर का device था इसके price 2000 पर कम हो गया तो 20,000 पर का हो गया अभी आप उसको खरीदोगे तो 2000 पर का exchange bonus मिल जाएगा तो आपको यह device 18,000 का पढ़ सकता है अब 18,000 में में आपको best selfie camera तो मिल रहा है साथ में आपको बड़िया performance मिल रही है क्योंकि Helios P70 का processor मिलता है आपको gaming review आप इसका देख सकते हो मज़दार gaming performance मिलती है हमें इस budget में साथ में 4000 image की battery मिलती है आपको इसके अंदर साथ में fast charger मिलता है साथ में triple camera setup back में मिलता है 12 प्लस 8 प्लस 5 का हर mode में आपकी बढ़िया पिक्स आएंगी साथ में 6.53 इंच का आपको full HD plus display मिलता है ultra full view design में साथ में आपको इसके इंदर in display fingerprint scanner में मिलता है सो यह हमारा device 18,000 पर गरस आपस तो एकदम killer option में आपको best selfie camera phone लेना चाहें तो बिलकुल ले सकते है इसका खरीदने का link नीचे description में दिया है अब इसके बाद 15-20,000 पर गरेंज में आता है हमारे पस OPPO की तरफ से OPPO का K1 इसके अंदर हमें मिलता है 25 megapixel का selfie camera यह हमारा OPPO का 25 megapixel का selfie camera आप देख सकते है पिक्स को मैं आपको zoom करके दिखा रहे हूं बहुत ही बड़िया पिक्स आई है इसकी focusing हमारी काफी अच्छी है और यह आप blurring effect देख सकते है बड़िया blurring effect आ रहा है edge detection हमारा बहुत ही अच्छा आ रहा है इसके device का साथ में colors जो है वो हमारे थोड़ी boosted है तो colors भी हमारे अच्छे लग रहे है और detailing device के camera की काफी सही लग रही है मतलब यह आपको 15,000 बे के budget में मिल जाएगा उसे साबसे इस device का camera बहुत ही कमाल का है उसके बाद इस device के अंदर हमें back में 16 प्रस 2 megapixel का dual camera setup मिलता है शौट हर mode में आपकी बड़िया पिक्स आएगी साथ में इस device के अंदर हमें 6.41 इंच का emulet display मिलता है तो emulet display में तो videos, movies आपकी must नजर आएगी साथ में in display fingerprint scanner भी है device के अंदर तो आप एकदुम style से device को unlock कर सकते हो साथ में Snapdragon 660 का processor मिलता है 36 image की battery मिलती है तो performance wise भी आपको इस device में कोई problem नहीं आएगी overall एखा जाए तो यह हमारा 15,000 उपे की range में एक बड़िया option बन जाता है जिसमें आपको best selfie camera में मिल रहा है अब अंडर 10,000 उपे में आता है हमारे पस Xiaomi की तरव से best selfie camera device जिसमें आपको 32 में का pixel का selfie camera मिलता है और device है हमारा Redmi Y3 इसके camera में भी detailing हमारी बहुत ही जबर्दस्त आई है मतलब इस budget में तो actual में इस device को competition दे ही नहीं सकता selfie camera के लिए जबर्दस detailing वाली pics आई हमारी और आप देख सकते हैं कुछ मैंने low light में भी ली है noise कम है इसके selfie camera में और colors भी हमारी एकदम bright vibrant colors आ रहे है तो overall जो pics आ रही है वो आपको बहुत ही अच्छी मिलेंगी सकते हैं इस device का कोई competition नहीं है selfie wise 10,000 रूपे के budget में बाक 12 प्लस 2 MP का dual camera setup रिल जाता है वो भी हमारी काफी सही pics ले ले लेता है दोनों front and back camera से आपकी बढ़िया पिक्स आ जाएंगी लेकिन selfie camera जादा बढ़िया साथने आपको snapdata 632 का processor मिलता है वो आपको under 10,000 रूपे में काफी ठीक performance दे देगा साथने 6.26 इंच का आपको इसके अंदर dot notch display मिलता है Gorilla Glass 5 की protection के साथ HD plus मिलती है हमें resolution हाला कि Full HD plus मिल जाती तो जादा बेटर होता लेकिन बस यह एक negative point आता है device के दर की HD plus resolution है साथने आपको 4000 image की battery भी मिलती है तो device को आप मज़े से use कर सकते हैं जिनको कम budget में मतलब 10,000 के नीचे के budget में best selfie camera device चाहिए उनके लिए यह अभी आज की date में best option है यह device हमारा 10,000 उर्पे का है इसका खरीदने का लिंक इचे description में आपको मिल जाएगा यह थे हमारे best selfie camera phones जिनको आप ले सकते हैं इस महीने आगे मैं आपके लिए और बड़ीया बड़ीया लिस्त लेकर आऊंगी चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद black in को प्रेस करना ना भूलें